हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल cooking India में। आज हम बनाएँगे Papite ka Paratha, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने आधा किलो पपीता ले लिया है और इसे हम अच्छे से छील लेंगे। तो दोनों तरफ से इसे कट कर दें और इसे छील लें। अगर आपके पास छीलने वाला चाकू है तो उससे छील लें, वरना आप नॉर्मल चाकू से भी छील सकते हैं। तो दोनों चाकू से बहुत ही आसानी से पपीता छिल जाता है। तो इसको हमने छील लिया है अच्छे से, इसके बीजों को भी निकाल दिया है। इसे वॉश कर लेंगे अच्छे से, ताकि इसमें जो भी छोटे-छोटे बीज हैं वो अच्छे से साफ़ हो जाएं। तो देखिए, इसे हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है पपीते को और इसे हम सारे को साफ़ करके निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो इसमें इसे हम प्लेट में निकाल साफ़ करके सारे पपीते को निकाल लेंगे। तो आप इसी तरीके से सारे पपीते को साफ़ कर लें और वॉश कर लें। वॉश करने से इसमें जो भी बीज हैं वो निकल जाएंगे, क्योंकि बीज कड़वे कड़वे लगते हैं तो वो इसलिए निकाल दें। तो अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए, इसे हम कद्दूकस कर लेंगे कद्दूकस से। तो इसी तरीके से सारे पपीते को कद्दूकस कर लें। बहुत ही आसानी से घिस जाता है और बहुत ही सॉफ्ट होता है पपीता। तो देखिए, हमने सारे पपीते को घिस लिया है अच्छे से। अब हम धनिया और मिर्ची को कट कर लेंगे। तो धनिया और मिर्ची को हमने वॉश कर लिया है और हमने दो से तीन हरी मिर्ची ले ली है, तीन से चार, और थोड़ा धनिया ले लिया है। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से कट कर लेंगे बारीक बारीक। आप चाहें तो प्याज भी डाल सकते हैं, पर हमने प्याज का यूज नहीं किया है। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से कट कर लें। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम बड़े दो बड़े चमचा ऑयल ले लेंगे। ऑयल को भी अच्छे से गर्म कर लेंगे। गैस को मीडियम ही रखना है, गैस को हमें ज़्यादा तेज़ हाई नहीं रखना है। इसमें एक चम्मच जीरा डाल लेंगे और एक चम्मच हमें इसमें अजवाइन ले लेनी है। दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए, अब इसमें हम हरी मिर्ची डाल लेंगे कटी हुई। हरी मिर्ची को अच्छे से चला दें। तो अब इसमें हम मसाले डालेंगे। गैस को मंदी कर देंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। तो इसमें हमने एक चम्मच मिर्ची पाउडर ले लिया है, एक चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है और एक चम्मच नमक ले लिया है, एक से डेढ़ चम्मच, और एक चम्मच हम इसमें गरम मसाला ले लेंगे। एक चम्मच इसमें हम चाट मसाला ले लेंगे और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जल्दी से हमें चलाना है इन्हें। और इसमें हम अब पपीते को डाल लेंगे जो हमने घिस के पपीता रखा हुआ है।
तो सारे पपीते को ऐड कर लें और इसे अच्छे से चला दें। तो इसे अच्छे से भून लेना है पपीते को, सारे को अच्छे से मिक्स कर दें मसालों में, तो ताकि मसाले अच्छे से पपीते में मिक्स हो जाएँ। तो इसे अच्छे से चलाते रहें और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। तो देखिए पपीता हमारा अच्छे से भुन चुका है। इसे हम एक से दो मिनट के लिए और चला लेंगे। ये देखिए पपीता हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसे अच्छे से चला लें, मिक्स कर दें। गैस को हमें मीडियम पे ही रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है, वरना पपीता हमारा जल जाएगा। और गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इसे हम प्लेट से ढक के रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए। और अब इसमें हम कटा हुआ धनिया ऐड कर देंगे। धनिया को भी अच्छे से मिक्स कर दें। तो देखिए धनिया हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अच्छे से इन्हें चला दें। तो देखिए अब हम आटा मार लेंगे। तो ये हमने चार से पाँच कप आटा ले लिया है। इसमें दो चम्मच हमने नमक डाल लिया है और इसमें हमें एक चम्मच कसूरी मेथी ले लेनी है। तो कसूरी मेथी भी आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है कसूरी मेथी से। और इसकी जो भी घास है उसे निकाल के फेंक दें। और इसमें एक चम्मच हम अजवाइन ले लेंगे। अजवाइन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस आटे को हम अच्छे से सॉफ्ट गूंद लेंगे। तो इसे हमें ज़्यादा टाइट नहीं गूंदना है, हमें सॉफ्ट ही आटा गूंद के रेडी करना है। तो इसे अच्छे से गूंद लें। तो सारे देखिए आटा हमारा गूंद चुका है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे, लगभग एक चमचा के करीब में। और ऑयल को हम अच्छे से आटे में अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऑयल डालने से आटा बहुत ही सॉफ्ट गूंद के रेडी होता है। तो देखिए आटा हमारा गूंद चुका है और बहुत ही सॉफ्ट आटा हमारा गूंद के रेडी हुआ है। अब इसे हम एक डोंगे में रख देंगे। तो देखिए इसे हमने एक डोंगे में रख दिया है। इसे हम ढक के रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो इसे अच्छे से कवर करके प्लेट से रख दें पाँच से दस मिनट के लिए। तो चलिए अब हम पराठा बना लेंगे। तो इसके लिए हम एक लोई ले लेंगे, बना लेंगे, गोला बना लेंगे एक। तो देखिए इसका हमने गोला बना लिया है। इसे हम सूखे आटे में लगा के इसे बेल लेंगे अच्छे से। थोड़ा बड़ा ही हमें इसे बेलना है।
तो देखिए, इसमें हम अब जो हमने स्टफिंग रेडी की है उसे लगा रख लेंगे और इसे अच्छे से बंद कर लेंगे। तो इसे अच्छे से बंद कर दें, पपीते को गो, इसका अच्छे से गोला बना लें एक। तो देखिए, इसे अच्छे से बेल लेंगे अब हम सूखा आटा लगा के। तो देखिए, इसे हम अच्छे से राउंड राउंड घुमा लेंगे ताकि जो भी स्टफिंग है वो अच्छे से चारों तरफ़ फैल जाए और इसे अच्छे से हम अब बेल लेंगे। तो इसे हमें हल्के हाथ से ही बेलना है ताकि पराठा हमारा फटे ना। तो देखिए, पराठा हमारा बेल चुका है। अब इसे हम सेक लेंगे। तो इसे हम तवे पे डाल देंगे और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे Parathe को। तो इसे हम अब पलट देंगे Parathe को और इस पर हम घी लगा लेंगे। तो इस पर अच्छे से घी लगा दें चारों तरफ़ से और घी लगा के इसे Parathe को पलट दें, दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से घी लगा लें। तो देखिए दूसरी तरफ़ से भी हम अच्छे से घी लगा लेंगे इस पर और इसे अच्छे से सेक लें Parathe को करारा करके। तो देखिए अच्छे से हमने घी लगा दिया है, Parathe को भी अच्छे से सेक लिया है। तो पराठा बनके हमारा रेडी हो चुका है। आप भी सारे पराठों को इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लें और आप भी सबको बनाकर खिलाएँ। बहुत ही टेस्टी Parathe बनके रेडी होते हैं पपीते के, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो देखिए हमारे Parathe बनके रेडी हो चुके हैं और कितने खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनके रेडी हुए हैं। तो आपको हमारी वीडियो पसंद आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। हम आपसे आगे मिलते हैं।